कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूँ ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की स्थिति क्या है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सा नक्षत्र है, कौन सी तिथि है, कौन सा योग है, राहु काल कब है, दिशा शूल कब है, ये सारी बातें बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है वो भी बताऊंगा। महामंत्र का जप कैसे करें, इससे क्या लाभ होगा। बारह राशियों की भी बारे में बताएंगे कि आज किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसकी माली हालत अच्छी होगी, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, किसको ब्यूरोक्रेसी में जाना है, किसको डेमोक्रेसी में जाना है, किसको राजनीतिक लाभ मिलेगा, ये सारी बातें बताएंगे। किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आप आगे बढ़ेंगे, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है उन्नीस सितंबर 2023, दिन है मंगलवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के सात मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के बाईस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह नौ बज के पैंतालीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को आठ बज के बयालीस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा तुला राशि में। शुक्ल पक्ष है, चतुर्थी तिथि है, स्वाति नक्षत्र है, वैधृति योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है वो ग्यारह बज के पचास मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के उनतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है दोपहर तीन बज के अट्ठारह मिनट से लेकर सायंकाल चार बज के पचास मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा न करें। यदि आपकी यात्रा पूर्व निर्धारित है तो एक दिन शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। राहु काल में किसी भी नए कार्य की शुरुआत न करें, न कार्य करें, नहीं तो आपको दिक्कतें आएंगी। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए लाभप्रद रहता है, तो शुभ मुहूर्त में कोई भी काम करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज चंद्रमा है तुला राशि पर, तो आज, आज अगर आप कोई भी कार्य पूरी प्लान के साथ करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपको लाभ मिलेगा, परिस्थिति अनुकूल होगी और उत्तरोत्तर विकास होगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम हंग पवन नंदनाय स्वाहा। यह जो महामंत्र है महाबली हनुमान का है। महाबली हनुमान जी के मंत्र जप करने से आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान होगा। यदि आपकी कुंडली में मंगल ग्रह खराब है और मंगल ग्रह के नाते आपको दिक्कत हो रही है तो आप इस महामंत्र का जप जरूर करिए।
आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। यदि आपकी वैवाहिक जीवन में दिक्कत आ रही है तो आपको हनुमान जी की आराधना करना अच्छा रहेगा। यदि आपको रोग और शत्रु से परेशानी है तो आप इस मंत्र का जप करें, आपका चतुर्थिक विकास होगा। आइए अब हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको दूर देश की यात्रा करनी है और किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन उच्च पद प्राप्त करेगा, कौन शिक्षा के क्षेत्र में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से उन्नति होगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करने भी बताएंगे। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि की। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बड़ा अच्छा है। शुभ कार्यों के पूर्ण होने का समय चल रहा है। जो भी आपने शुभ कार्य के लिए प्लान किया वो कार्य आपका संपन्न होगा। इच्छित कार्य संपन्न होते हुए दिख रहा है। घर बनाने के लिए आज का दिन उत्तम है। चतुर्दिक लाभ होगा, मन प्रसन्न रहेगा। नए प्रकार के व्यापार करने का योग बन रहा है। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सर्वोत्तम है। दूर देश की यात्रा होगी, माली हालत अच्छी होगी, पिता का सुख मिलेगा, पारिवारिक दायित्व को पूर्ण करने में सफल रहेंगे। यदि आपका कोई भाई बहन अविवाहित है तो उसका विवाह हो सकता है और प्रॉपर्टी को लेकर के जो भी बात चल रहा होगा समाप्त होगा। आपको मान सम्मान मिलेगा, ख्याति मिलेगी, फिल्म बना सकते हैं, कहानी लिख सकते हैं। यदि आप खिलाड़ी हैं तो आज आपको महान उन्नति होगी, आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है, अपने लक्ष्य के प्रति ध्यान दें। उपाय क्या करना, लाल चंदन का तिलक लगावें और भगवान शिव की आराधना करें। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है केसर कलर, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपको रोजगार के नए अवसर मिलेंगे। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। पदोन्नति का प्रबल योग बन रहा है। प्रयासरत कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी। माता पिता का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा। लेखन कार्य से धन मिलेगा। अत्यधिक लाभ प्राप्त होने की संभावनाएं बन रही। प्रचुर मात्रा में धन लाभ मिलते हुए दिख रहा है। यात्रा, तीर्थाटन, देशाटन इत्यादि से आपको लाभ प्राप्त होगा। पुराने मित्र मिलने से मन खुश रहेगा। पुराने मित्रों के साथ कुछ नए तरह के कार्य कर सकते हैं। पुरानी आपके जो अनुभव है उसको शेयर करेंगे, मन खुशियों से भरा रहेगा। रुका हुआ धन मिलेगा, माली हालत अच्छी होगी, प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। देश विदेश की यात्रा होगी, आयात निर्यात से लाभ मिलते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, आज आपको गुस्से पर नियंत्रण रखना है। उपाय क्या करना है, ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र से चंद्रमा को अर्घ देना है। शुभ अंक चार, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको रुका हुआ धन प्राप्त होगा। प्रयासरत कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी। माली हालत अच्छी होगी। परिवार में नए मेहमान के आगमन का शुभ संकेत मिल रहा है। पत्नी का सुख प्राप्त होगा। चतुर्दिक लाभ से मन प्रसन्न रहेगा। पारिवारिक दायित्व को पूर्ण करने में सफल रहेंगे। बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें। बच्चों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। सरकार से लाभ मिलेगा। आयात निर्यात से धन लाभ मिलेगा। आपके पुराने मित्र मिलेंगे और जो आपके विरोधी हैं परास्त होंगे।
और रोग और शत्रु को हल्के में न लें। सावधानी क्या बरतनी है? भावनाओं में बह के कोई भी निर्णय न लें। उपाय क्या करना? ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें और असहाय को भोजन करावें। शुभ अंक छह, शुभ रंग हरा, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। सरकारी नौकरी मिलने का प्रबल योग बन रहा है, परिस्थिति अनुकूल है, माता पिता का सुख मिलेगा, अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें, बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रही है। विद्यार्थियों के लिए कालखंड बहुत अच्छा है, करियर के दृष्टिकोण से समय अच्छा चल रहा है, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे। प्रॉपर्टी को लेकर के जो विवाद है समाप्त होगा, कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको अपार सफलता मिलेगी, विदेश जाने का योग बन रहा है, राजनीतिक लाभ मिलेगा और किताब लिख सकते हैं, कहानी लिख सकते हैं, आयात निर्यात से धन मिलते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? आज आपको सावधानी बरत अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें, आलस्य का परित्याग करें। उपाय क्या करना? समी का पौधा रोपण करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको नए व्यापार एवं नए उद्योग धंधे से, व्यवसाय से, इंडस्ट्री से लाभ मिलेगा। आज आपका व्यापार में उत्तरोत्तर विकास होगा, विदेश में धन लाभ होगा, विदेश में नया व्यवसाय खुलने के अवसर मिलेंगे। साहित्यिक जगत के लिए, साहित्यिक क्षेत्र के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। इनकम का जरिया बढ़ेगा, आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी, न्यायालय से धन लाभ मिलेगा, परिस्थितियां अनुकूल है, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, पत्नी का सुख मिलेगा, पत्नी का मेंटल मॉरल इमोशनल सपोर्ट मिलेगा, माता से थोड़ा वैचारिक मतभेद हो सकता है, किसी महिला मित्र का सहयोग मिलेगा, उससे आप आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्से पर नियंत्रण रखें, सोच समझ करके किसी कार्य को करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना? बेलपत्र भगवान भोलेनाथ को अर्पण करें, लाल वस्त्र मंदिर में दान करें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि की जातक हैं, आज आपको लेखन कार्य से धन मिलेगा, साहित्यिक क्षेत्र से बड़ा लाभ मिलेगा, मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, धन प्राप्त करने का योग बन रहा है, जमीन जायदाद खरीद खरीद सकते हो, उसके लिए अच्छा समय चल रहा है। कृषि भूमि खरीदने के अवसर मिलेंगे, आपको संतान सुख मिलने की संभावना बन रही है। विद्यार्थियों के लिए, खिलाड़ियों के लिए आज का दिन उत्तम है। कई महत्वपूर्ण कार्य होगा, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, पुराने शत्रु परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे, अचानक विदेश जाने का अवसर मिलेगा, तीर्थाटन देशाटन से लाभ मिलेगा, किसी महिला मित्र का सहयोग मिलेगा, उच्च पदाधिकारियों के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? आज आपको अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें, निगेटिव सोच से बचें। उपाय क्या करना? हरा चारा गौशाला में दान करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग हरा, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपको रोजगार से बड़ा लाभ मिलेगा। रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। आयात निर्यात का प्रबल योग बन रहा है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने के अवसर मिलेंगे। आपको आय के स्रोत बढ़ेंगे। अचानक धन लाभ हो सकता है, जिससे आज आपकी माली हालत अच्छी होगी।
पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं। यदि आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो आपको सरकारी नौकरी मिलने का योग बन रहा है। पत्रकारिता के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। लालित्य कला में अगर आप कोई भी रुचि रखते हैं तो उससे आपको बड़ी सफलता मिलेगी, माली हालत अच्छी होगी। किसी पुरुष मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, पॉजिटिव सोच रखें। उपाय क्या करना, भगवान श्री गणेश को मोदक अर्पित करें और चींटियों को आटा खिलावें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग हरा, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको चारों तरफ से धन लाभ मिलने का योग बन रहा है। परिस्थिति आपके अनुकूल है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रफुल्लित रहेगा। भाई बहन का सुख मिलेगा। पारिवारिक स्थिति शानदार होगी। नए कार्य एवं नए इंडस्ट्री लगाने का योग बन रहा है। खिलाड़ियों के लिए उत्तम समय चल रहा है। खेल जगत में आपका काफी यश फैलेगा। प्रकृति में से आज आपको लाभ मिलेगा। और जो आपकी प्रवृत्ति है उससे अलग हटके कोई कार्य मत करिए। अंतरात्मा की आवाज़ को सुने, अपने को सेल्फ रिव्यू करें, जो अच्छा है वही करें, निगेटिव चीज़ों से बचें। और कई बार क्या होता है कि आप गलत लोगों की सोहबत में आ जाते हैं, उससे बचें। सावधानी क्या बरतनी है, अपने मन पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना, अपने असहाय को भोजन वस्त्र दें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। आप बेवजह गुस्से में आ जाते हैं। संपादन कार्यों से आपको लाभ मिलेगा, लेखन कार्य से लाभ मिलेगा। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। छोटी छोटी बात को लेकर परेशान हो जाता है, अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें। आपके अंदर अपरिमित ऊर्जा है, अपने को कैसे चैनलाइज करें इस पर ध्यान रखना। आज आपका समय अनुकूल चल रहा है, जितना मेहनत करेंगे उससे ज़्यादा आपका भाग्य साथ देगा। भाग्य अनुकूल है तो खूब परिश्रम करिए, लक्ष्य बड़ा रखिए, बड़ी सफलता आपकी राह देख रही है। और प्रयासत कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी। माली हालत अच्छी होगी, परेशानियां दूर होंगी। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात मानना आपके लिए अच्छा रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहें। उपाय क्या करना, गन्ने के रस से रुद्राभिषेक करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक आठ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आपको गुस्से में शीघ्र निर्णय लेने से बचना चाहिए, नहीं तो आपको भारी नुकसान हो सकता है। बहुत सेंटी है, इमोशनल है, इमोशन में आकर के जब कोई भी कार्य करें तो उसमें आपको नुकसान होगा। नए प्रकार के व्यापार करने के अवसर मिलेंगे। शुभ कार्यों के होने का प्रबल योग बन रहा है। जमीन, जायदाद, वाहन खरीदने के अवसर मिलेंगे। रोग और शत्रु परास्त होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा। नए तरह के कार्यों से लाभ मिलेगा। नई इंडस्ट्री लगा सकते हैं। कोई पुरुष मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। पुराने पढ़ाई के समय के जो मित्र हैं, जो आपके बाल सखा हैं, उनके मिलने से मन खुश रहेगा। बच्चों की टेरिटरी में दखलंदाजी मत करिए, उनको इनकरेज करिए, उनके प्रति कंसर्न रखिए। सावधानी क्या व्रत नहीं, अत्यधिक व्यय करने से बचें। उपाय क्या करना, गाय के दूध से रुद्राभिषेक करिए। शुभ अंक आठ, शुभ रंग नीला, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण।
बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का प्रबल योग बन रहा है। भाई बहन के लिए, उनके रोजी रोजगार के लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है। भाई बहनों के सुख के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी, उसका प्रबल योग बन रहा है। व्यापार के नए अवसर मिलेंगे। विद्यार्थियों के लिए, खिलाड़ियों के लिए समय सर्वोत्तम चल रहा है। विद्यार्थियों के करियर के लिए बहुत अच्छा है। यदि आप खेल के क्षेत्र में कुछ करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा कर सकते हैं। खिलाड़ियों के लिए खेल जगत से धन लाभ मिलेगा, आप पुरस्कृत किए जा सकते हैं। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। माली हालत सशक्त होगी, भूमि भवन खरीद सकते हैं, पद प्रतिष्ठा बढ़ोतरी होगी। सावधानी क्या बरतनी है? जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। हेल्थ पर विशेष ध्यान रखें। उपाय क्या करना है? भगवान शिव जी को गाय के दूध और बेलपत्र अर्पित करें। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपको अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें। भावेश में बह के कोई कार्य न करें, नहीं तो भारी नुकसान हो सकता है। विद्या वाणी से धन अर्जित करेंगे, आपकी सलाह बड़ी कीमती होगी, उससे धन लाभ होने का योग बन रहा है। समय बहुत कीमती है, समय का सदुपयोग करें। समय आपके अनुकूल है, जो बीत जाता वापस नहीं आता। समय और ज्वार भाटा किसी का वेट नहीं करता, इसलिए समय की कीमत को समझें, समय की वैल्यू को समझें और अपना समय पर कार्य करें। आलस्य का परित्याग करें। भाग्य आपका साथ दे रहा है। आप जितना मेहनत करेंगे उससे ज़्यादा लाभ मिलेगा। प्रचुर मात्रा में धन लाभ मिलने की संभावना बन रही है। माली हालत सशक्त होगी, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा, माली हालत अच्छी होगी और आज सरकार में आपको बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। सावधानी क्या बरतनी है? समय का सदुपयोग करिए, आलस्य में अपना समय नष्ट न करें। उपाय क्या करना? ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें। ओम श्रीम श्री नमः इस मंत्र का जप करिए। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब हम बात करेंगे आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आप खूब आगे बढ़िए, प्रगति करिए, आपका चतुर्थिक विकास हो, सुख समृद्धि ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो। भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे आप पर। भगवान भोलेनाथ से हार्दिक प्रार्थना है। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है एक। तो 19 तारीख के जो लोग जन्मे जातक होते हैं उनका मूलांक होता है एक। तो खास तौर से एक, उन्नीस, अट्ठाईस तिथि के जो जन्मे जातक होते हैं उनका मूलांक होता है एक। नंबर एक बड़ा महत्वपूर्ण अंक है। ऐसे लोगों के अंदर नेतृत्व करने की क्षमता होती है, बहुत ही बोल्ड होते हैं और प्रशासनिक क्षमता होती है, त्वरित निर्णय लेते हैं, दृढ़ इच्छा शक्ति होती है, नेतृत्व करने की भावना होती है। ऐसे लोगों को देखा गया है उच्च पद पर पहुंचते हैं। प्रशासनिक अधिकारी होते हैं, राजनेता होते हैं, इंजीनियर होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, वैज्ञानिक होते हैं, चिकित्सक होते हैं। जिस भी फील्ड में होते हैं महारत हासिल करते हैं, उनका बड़ा नाम होता है। किसी से जो जल्दी कन्विंस नहीं होते, तानाशाही प्रवृत्ति के होते हैं, किसी की बात सुनते नहीं, अपने टर्म कंडीशन पर अपना कार्य को करते हैं। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा है। उत्तरोत्तर प्रगति, विकास, आर्थिक क्षेत्र में चतुर्दिक विकास होगा।
जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड अति उत्तम है, स्वर्णिम है। इस सारे प्रयासत कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी। पुनः जुलाई से लेकर दिसंबर तक काफी उतार चढ़ाव आएगा, विरोधी सक्रिय होंगे, रोग और शत्रु को हल्के में न लें, लेकिन कठिन परिश्रम से चुनौतियों का सामना करते हुए आप आगे बढ़ेंगे, लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रहेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? आलस्य का परित्याग करें, अपनी गोपनीयता बरतें, गुस्से पर नियंत्रण करें, किसी की बहकावे में ना आवें। उपाय क्या करना है? पूरे वर्ष पर्यंत आप भगवान विष्णु जी की आराधना करिए, ओम श्रीम श्री नमः इस मंत्र का जप करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। पुनः आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। आज है दिन मंगलवार। मंगलवार दिन खास तौर से संकट मोचन हनुमान जी का दिन होता है। कई बार क्या होता है कि व्यक्ति को अपने जन्म के बारे में पता नहीं होता कि उसका जन्म कब हुआ, कैसे हुआ, उसकी तिथि क्या, उसको नहीं पता। तो हम आपको एक सिम्टम बताते हैं, अगर सिम्टम उस तरीके का हो तो आपको उसमें क्या उपाय करना, तो मैं आपको तीन उपाय बताऊंगा। एक तो धन लाभ कैसे हो, आपका दाम्पत्य जीवन अच्छा कैसे हो और आप कैसे आगे बढ़ें, नो सरकारी नौकरी कैसे मिले, तो इन तीनों पर आज आपको बताएंगे। तो यदि आपकी कुंडली में मंगल के साथ केतु है या मंगल के साथ राहु है या एक चार सात आठ बारह में मंगल है, मंगल होने के नाते आपकी कुंडली मांगलिक हो गई और आपको बहुत गुस्सा आ रहा है, पत्नी से झगड़े हो रहे हैं, छोटी-छोटी बात को लेके विवाद हो रहा है, गाड़ी चला रहे हैं चोट लग जा रही है, कहीं लड़ जा रहे हैं, कहीं गिर जा रहे हैं, हेल्थ में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, तो आप एकदम मत परेशान होइए। आज आपको क्या करना है कि मान लीजिए कि आपकी कुंडली में मंगल ग्रह की स्थिति ठीक नहीं है, जिसके नाते दिक्कत हो रही है, तो आप क्या करें कि हनुमान जी की आराधना करें, ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करिए। इससे क्या होगा कि जो आपकी दाम्पत्य जीवन में दिक्कत आ रही है वो समाप्त हो जाएगा, आपको इच्छित धन लाभ मिलेगा, आपकी परेशानियां दूर होंगी और नौकरी जिस उद्देश्य से आप हनुमान जी की आराधना करेंगे उद्देश्य आपका पूर्ण होगा। तो आप करें, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। कम से कम इक्कीस मंगलवार करिए, मंगल व्रत रहिए और मंगलवार के दिन हनुमान जी को ग्यारह लड्डू चढ़ाइए और तुलसी दल चढ़ाना न भूलें। इसके बाद क्या करें कि आप तुलसी ले लीजिए और तुलसी पर राम राम लिखिए और हनुमान जी को समर्पित करिए, आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। तो ये उपाय बहुत छोटे-छोटे हैं लेकिन बहुत प्रभावशाली है। तो करते हैं तो आपकी आर्थिक स्थिति ठीक होगी, दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, रोग और शत्रु से छुटकारा मिलेगा, सरकारी नौकरी में जो विघ्न बाधाएं आ रही हैं वो नहीं आएंगी, उत्तरोत्तर आपका विकास होगा। भाग्य गुरु में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे, तब तक के लिए आप मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।